नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज सवालों से Partha Chatterjee और Mamata Banerjee को सुलगाएंगे, जिससे एक बड़े राज का पर्दाफाश होगा, क्योंकि बंगाल के गड़बड़ झोल में पार्थ अर्पिता शिक्षा भर्ती घोटाला और black diary के किरदार ने कई अहम खुलासे कर दिए हैं। ईडी के अधिकारी भी इस डायरी को पढ़कर सदमे में आ गए हैं और कहा जा रहा है कि इस डायरी की जांच की आंच ममता और उनके कई मंत्रियों पर गिर सकती है, क्योंकि डायरी में कई बड़े-बड़े नाम, घोटाले का पूरा लेखा जोखा और Partha Chatterjee की कुंडली लिखी हुई है। जैसे ही इस डायरी को लेकर जेल में अर्पिता के आगे ईडी बैठी, Arpita Mukherjee के डायरी देखकर होश उड़ गए। उसके बाद अर्पिता ने जो कुछ खुलासा किया वो बेहद चौंकाने वाला है, जिससे सवाल सुलग रहे हैं कि
जेल में black diary देखकर क्यों चौंक गई अर्पिता? क्या अर्पिता की डायरी से ममता पर गिरेगी गाज? डायरी में कितने घोटालेबाजों का नाम शामिल? क्या डायरी ने और बढ़ाई पार्थ की मुश्किलें?
अर्पिता के घर मिली black diary अब Mamata Banerjee के लिए काल बन गई है, क्योंकि इस black diary से ईडी को ऐसे ऐसे सबूत हाथ लगे हैं जिसने हर किसी को चौंका दिया है। अब ये black diary पार्थ, उनकी कैश बाला अर्पिता और ममता के लिए आफत बन गई है। black diary से मिली सूचना के आधार पर ईडी के अधिकारियों ने लंबी लिस्ट बनाई है, जिसमें टीएमसी के कई नेताओं के नाम होने की बात कही जा रही है। जल्द उन पर भी गाज गिर सकती है, ममता तक भी जांच की आंच पहुंच सकती है। इसलिए Mamata Banerjee Partha Chatterjee से पल्ला झाड़कर बैठ गई हैं। वहीं दूसरी तरफ जेल में जब ईडी ने अर्पिता से पूछताछ की, उसके सामने डायरी रखी तो अर्पिता के पसीने छूट गए। अर्पिता बौखलाने लगी। पहले तो उसने डायरी को लेकर कुछ भी कहने में आनाकानी की, लेकिन जैसे ही ईडी ने अर्पिता पर सख्ती बढ़ाई और उसमें लिखे कोड वर्ड के बारे में पूछा तो अर्पिता ने डायरी का सारा राज खोल दिया। वहीं जांच कर रहे अफसरों का दावा है कि Arpita Mukherjee के घर मिली black diary में कम से कम 40 पेज ऐसे हैं जिसमें रिश्वत से लेकर शिक्षकों की नियुक्ति के बारे में अहम एंट्री है। इसके अलावा ईडी के छापे में अर्पिता के घर से जो पॉकेट डायरी मिली है उसमें 16 पन्नों पर पैसे से लेकर अवैध नियुक्तियों के बारे में पूरी जानकारी दी गई है। अब अर्पिता ने भी मुंह खोल ही दिया है। वो बार-बार एक ही बात दोहरा रही है कि वो पैसा उसका नहीं पार्थ का है पार्थ कह रहा है कि उसका इस पैसे से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन डायरी कुछ और ही बयां कर रही है जिसने कहानी में झोल पैदा कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ डायरी में लिखे कोड वर्ड को लेकर अब ED Partha Chatterjee के पास भी जाएगी। पार्थ से भी डायरी को लेकर पूछताछ आगे बढ़ने वाली है, क्योंकि Partha Chatterjee ही इस गेम का असली मास्टरमाइंड लग रहा है। लेकिन दूसरी तरफ ईडी सूत्रों का कहना है कि डायरी में कुछ कोड एंट्री की लिखावट Partha Chatterjee या Arpita Mukherjee से मेल नहीं खाती, जिससे साफ है कि इस खेल में कोई तीसरा शख्स भी शामिल है। Partha Chatterjee और Arpita Mukherjee के मोबाइल फोन के कॉल हिस्ट्री की जांच की गई तो एक ऐसा नंबर मिला जिस पर लगातार कॉल की जा रही थी। अब इस तीसरे शख्स का ही पता लगाया जा रहा है कि भ्रष्टाचार के खेल में और कौन शामिल था। ये बात हम बार-बार कह चुके हैं कि बंगाल का शिक्षा भर्ती घोटाला सिर्फ 50 करोड़ तक सीमित नहीं है, ये घोटाला कई सौ करोड़ का है और इसे अंजाम देने के लिए पूरी गैंग काम कर रही थी। पैसों का दबकर बंदर बात चल रहा था। पार्थ अर्पिता तो रडार पर है, लेकिन गैंग के बाकी लोग ईडी के जाल में फंसने से अभी बचे हुए हैं, जिनकी धरपकड़ के लिए ईडी बहुत ही शातिर तरीके से आगे की जांच कर रही है। वहीं अर्पिता ने काली कमाई का पार्थ पर सारा ठीकरा फोड़ दिया है। पार्थ के खिलाफ जमकर ईडी के सामने अर्पिता बयानबाजी कर रही हैं। अर्पिता बार-बार कहती हैं कि पार्थ की वजह से आज उन्हें ये जिंदगी बितानी पड़ रही है। उसने पार्थ को पहले ही धमकी दी थी कि वो पार्थ का बुरा हाल कर देगी, तभी अर्पिता ने जेल में पार्थ से कोई भी मदद लेने से साफ मना कर दिया था, क्योंकि अर्पिता को लगता है कि पार्थ की गलती की वजह से ही उन्हें जेल की कोठरी में आना पड़ा है। अर्पिता के परिवार ने भी उनका साथ छोड़ दिया है। न तो अभी तक उनकी बहन उनसे मिलने आई और न ही उनकी मां। अर्पिता के परिवार के उनके कारनामों से काफी दंग है। यानी कि अब जेल में पार्थ के साथ साथ अर्पिता की जिंदगी बेहद मुश्किल तरीके से बीत रही है। बचा कुचा हाल अर्पिता पार्थ का ईडी ने बेकार कर दिया है। ईडी बार बार दोनों से ऐसे सवाल दाग रही है जिससे पार्थ का जेल से बाहर आना मुश्किल हो गया है। बता दें कि अर्पिता के घर ईडी को छापेमारी में 50 करोड़ से ज्यादा कैश, सोने चांदी के जेवरात, कई प्रॉपर्टी के दस्तावेज, विदेशी लिंक के सबूत मिले थे, जिसकी वजह से ईडी की जांच का दायरा बढ़ रहा है। वहीं अर्पिता के घर से मिले 22 मोबाइल से भी ईडी को कई राज हाथ लग गए हैं। उसमें से एक मोबाइल ऐसा है जिससे सिर्फ पार्थ से बात करने के लिए इस्तेमाल किया जाता था।
जो एक तरफ पार्थ अर्पिता की उल्टी गिनती शुरू हो गई है, दूसरी तरफ ईडी के इस ताबड़तोड़ एक्शन ने ममता की भी नींद उड़ा दी है, क्योंकि एक तरफ पार्थ का केस उन पर भारी पड़ सकता है, दूसरी तरफ उनके चहेते अनुब्रत मंडल का केस उनकी सिरदर्दी बन रहा है। इसलिए ममता अब ईडी सीबीआई के खिलाफ छाती पीट रही है, सड़कों पर कार्यकर्ताओं के साथ उतर आई है, अनुब्रत मंडल की गिरफ्तारी का विरोध कर रही है, जिससे आशंका लगाई जा रही है कि कहीं अनुब्रत मंडल के पशु तस्करी केस में ममता का हाथ तो नहीं, कहीं आने वाले वक्त में ममता भी सलाखों के पीछे बैठी नजर आए, इसलिए वो अपनी टीम को लेकर बवाल कर रही हैं। ये बवाल तब हो रहा है जब सीबीआई को अनुब्रत मंडल के खिलाफ सबूत मिल चुके हैं, जो ये बयां कर रहे हैं कि अनुब्रत मंडल पशु तस्करी का मास्टरमाइंड है। वहीं दूसरी तरफ टीएमसी के भ्रष्टाचारी नेताओं ने ममता के खिलाफ बगावत कर दी है, पार्टी में गुटबाजी शुरू हो गई है। पार्थ गुट कह रहा है कि क्यों ममता उनके साथ नहीं खड़ी है और ऐसी क्या मजबूरी है कि ममता को अनुब्रत मंडल का समर्थन करना पड़ रहा है। भरे मंच पर अनुब्रत मंडल का जाप कर रही हैं। ऐसे में अब ममता के खिलाफ ही पार्टी में बगावती सुर उठने लगे हैं, जिससे ममता चारों तरफ से फंस चुकी हैं। सुलगता सवाल में मेरे साथ इतना ही। कल नए सवालों के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।